तो सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर रहता है, इंट्रोडक्शन आपने पहले मेरी कुछ वीडियोस देख ही ली होगी तो हर बार बताना मुझे लगता ठीक है कि इंट्रोडक्शन <laughs> चलिए इस पर। सो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं आपके सामने हाजिर हूँ और यूट्यूब पर हमें कैसे काम करना होता है या यूट्यूबर कैसे बनते हैं, बेसिकली जो एक फॉर्मेट है, ये ये जॉब की तरह कैसे है या हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे और क्या-क्या हमें चीज़ों की रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले आप सभी के पास एक एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए, जो अगर आप अभी इस वीडियो को देख रहे हैं तो 99% के पास होगा भी, जो कि थोड़ा ठीक हो। दूसरा, एक आपके पास माइक होगा सपोर्ट करने वाला, तो जैसे कि मैं भी यूज़ कर रहा हूँ तो आप भी उससे वॉइस क्लैरिटी थोड़ी ठीक रहती है। ख़ास बात, एक तो फ़ैन बंद रखें जब भी आप वीडियो बनाएं, ट्राई करें कि फ़ैन बंद हो, मॉर्निंग में टाइम बनाएं या फिर इवनिंग में बनाएं। और दूसरा, लाइट प्रॉपर हो, इस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान रखें। और जब भी आप वीडियो बनाएं, अननेसेसरी एडिट करते टाइम या फिर जब आप वीडियो बना रहे हैं, साउंड ना आए। साउंड इन द सेंस कि कोई गाना चल रहा है जो कि कल को यूट्यूब आपको बैन कर दे, या फिर किसी का कंटेंट ना चुराएं। कंटेंट कैसे, ये भी ब्लेम लगते हैं, वो कैसे कि आपको किसी की जो वीडियो है उसको आपने प्रॉपर देखा और एज it is आपने उसको कॉपी कर दिया या उसकी वीडियो यूज़ कर ली बीच में अपनी चीज़ों को समझाने के लिए। तो ऐसा भी ना करें, आप अपनी वीडियो बनाएं, जो भी दिखाना चाहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप यूट्यूब के ऊपर अपनी वीडियोस प्रॉपर डालें, जो भी आपका कंटेंट है, ट्राई करें कि कॉपीराइट के क्लेम्स ना आए। आप एक दो वीडियो आने वाले टाइम में शायद मैं भी डालूंगा, लेकिन अगर आपको अभी ज़्यादा जल्दी है या शायद अभी तक अगर मेरी वीडियो नहीं आई है कॉपीराइट को लेके, तो आप वहाँ देख सकते हैं। वीडियो को कम से कम तीन साढ़े तीन मिनट या चार मिनट तक की वीडियो मिनिमम रखें, ताकि देखने वाले को थोड़ा सा मिले, कुछ डाटा मिले, बेसिक इन्फॉर्मेशन मिले। यूट्यूब जो चाहता है वो इन्फॉर्मेशन देना चाहता है लोगों को, इन्फॉर्मेशन शेयरिंग प्लेटफॉर्म है। अगर आप उसके यूट्यूब का खुद का यूट्यूब कोर्स है बेसिकली, बट वो इंग्लिश में है, तो अगर आप यूज टू नहीं हैं, हिंदी में आप चीज़ों को पढ़ते हैं, समझते हैं, तो वही चीज़ें शायद मैं यहाँ पर थोड़ी सी क्लियर कर दूँ कि यूट्यूब अपनी तरफ से बहुत सारे फॉर्मेट्स को उसके ऊपर कोर्सेज दिया हुआ है, जिसमें शायद हमारे जैसे लोगों से सीखने की ज़रूरत नहीं है। बट मेरे साथ जुड़ने से सिर्फ इतना बेनिफिट होगा कि डे टू डे क्या अपडेट मिल रहा है वो आपको पता चलता रहेगा कि डेट बाय डे क्या अपडेट हो रहा है, या आपको किस कंटेंट पे काम करना चाहिए, क्या लोग अब देखना चाहते हैं, बेसिक माइंडसेट लोगों का क्या है, आपकी जो ऑडियंस है उस ऑडियंस को क्या पसंद है, इस बातों को भी समझना ज़रूरी है। अब सपोज़ कि मैं किसी चाइल्ड के ऊपर वर्क कर रहा हूँ, किसी ऐसे टॉपिक को पिक कर रहा हूँ, जैसे कि मुझे पेंटिंग आता है, मैं सपोज पेंटिंग्स पेंटिंग्स बनाए जा रहा हूँ बनाए जा रहा हूँ, जिसका एक्चुअल में अभी कोई ऐसा स्कोप नहीं है, बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर मुझे बड़े लेवल पे काम करना है, अगर लोगों को कैप्चर करना है, तो उस केस में पेंटिंग का फील्ड उतना बड़ा ग्रोथ रेट नहीं देगा मुझे यूट्यूब के ऊपर, सब्सक्राइबर नहीं देगा बेसिकली अगर मैं बात करूं तो। हमें इस बात को समझना होगा कि हम दिखा क्या रहे हैं और उसको देखेगा कौन।
इस चीज़ों को ज़रूर समझें कि आप क्या दिखा रहे हैं। आप सपोज गांव में हैं, उसको कौन देखेगा? देखिए कोई शहर वाला नहीं देखेगा, मैं नहीं देखूंगा, बहुत फ्रेंकली। क्यों देखूंगा? रीज़न नहीं है ना मेरे पास देखने का। कभी वैसे मेरा मन कर गया, एक बार दिख गया तो देख लिया, बट रेगुलर नहीं देखूंगा। रेगुलर कौन देखेगा? जो गांव में है, कि उस गांव में क्या डिफरेंस है, या वो उस गांव का पर्सन है, या वो हमारे गांव से है, वो पर्सन हमारे गांव से है और वो वीडियोस बना रहा है और वो बाहर है तो वो देखेगा। As it as it is नहीं देखेगा। या ब्लॉग में कुछ ऐसा है ज़बरदस्त है जो शायद मैं भी देखूंगा कि उस ब्लॉग में ऐसा क्या क्रिएटिविटी दिखाई है जिस वजह से मुझे देखना मेरी मजबूरी हो जाए, मुझे फॉलो करना मजबूरी हो जाए। तो डिफरेंट जब तक आप नहीं करेंगे तो ऐसा सेंस। बट 99% क्या हो रहा है, जो सर्कुलेटेड उस इन्वायरमेंट में है उनको जिनको फील है वो देखेंगे। आपने बहुत देखा होगा लोग जो गांव से शहरों में आते हैं वो वापस कमाते हैं और फिर गांव चले जाते हैं, उनका लगाव होता है बहुत ज़्यादा ज़मीनी स्तर में। भारत में तो हर जगह ही है। सपोज़ मैं जिस शहर में रह रहा हूँ इस शहर से मेरा बहुत बड़ा लगाव है, कितना भी कुछ हो जाए मैं इसी शहर में अल्टीमेटली मैं चाहूँगा मैं हमेशा यहीं रहूँ, क्योंकि मैं हमेशा यहाँ पहले भी यहीं रहा हूँ। तो उस फील को समझें। आज सपोज़ मैं हरियाणा में हूँ, हरियाणा से या पंजाब से हूँ मैं, पंजाब के लोग मैक्सिमम क्या होता है बाहर जा रहे हैं जो यंगस्टर्स हैं। तो अगर कुछ यंगस्टर यहाँ हैं या कुछ लोग यहाँ हैं जो कि वीडियोस बना रहे हैं तो कौन देखेगा? जो वहाँ चले गए हैं, वो अपनी यादों को ताज़ा करने के लिए, या अगर यूट्यूब पे जब भी वो आएंगे तो आपको ज़रूर देखेंगे, अरे हमारे गांव में देखो, हमारे वहाँ भी ऐसा होता था उस टाइम पे, हम भी, मतलब एक कल्चर। या फिर एजुकेशन। एजुकेशन क्या है कि अब मुझे कुछ सीखना है तो मैं क्या करता हूँ, या किसी चीज़ के बारे में जानना है तो मैं कहाँ जाता हूँ? यूट्यूब के ऊपर। अल्टीमेटली ऑप्शन हमारे पास कोई अभी तक सेकंड थर्ड नहीं है, यूट्यूब ही है। सपोज मुझे कोई फ़ोन लेना है, कोई गाड़ी लेनी है, कोई कार लेना है, कोई फर्नीचर लेना है, कहाँ जाता हूँ? इन्फॉर्मेशन के लिए। और इन्फॉर्मेशन कहाँ है? गूगल पे। और गूगल हमें कहाँ लेके जाता है? यूट्यूब के ऊपर, क्योंकि हमें विजुअल देखना पसंद है। सपोज मुझे घूमने जाना है तो मैं क्या देखूँगा? shimla, मनाली, देहरादून, या फिर किसी अगर मेरे को धार्मिक स्थल पे जाना है तो हरिद्वार, कुरुक्षेत्र, इस तरह के स्पॉट को मैं चाहूँगा कि मुझे दिखे और मैं वहाँ जाऊँ, तो वहाँ की वीडियोस देखना चाहूँगा मैं, क्योंकि ऑडियंस क्या चाह रहा है और ऑडियंस की डिमांड टाइम टू टाइम बदलती रहती है जैसी हमारी डिमांड्स हैं। But majority of the audience क्या चाह रही है, जैसे लॉकडाउन खत्म हुआ तो लोगों ने क्या सर्च करना शुरू किया एकदम से कि हमें कहाँ घूमने जाना है और बजट के साथ। तो लोगों ने वीडियोस तो डाली कि आप shimla घूम सकते हैं, देहरादून, मनाली, ये वो, बट स्पेसिफिक बजट के साथ जिन्होंने डाली उनकी वीडियो ज़्यादा देखी गई। अगर मैंने ये डाली कि shimla घूमने का खर्च जो है पर हेड थ्री थाउजेंड रुपीज़ आ रहा है तो लोग उसको ज़्यादा देखेंगे। अगर मैं ये सिंपल ये डालता हूँ और उसमें बजट क्लियर नहीं करता हूँ तो नहीं देखेंगे। या फिर सेफ्टी पर्पज़ को मैं हाईलाइट करूँ कि shimla में सेफ्टी पर्पज़ ये है, सिक्योरिटी को लेके दिखाऊँ मैं, या फिर और ऐसी कुछ क्वालिटीज़ दिखाऊं जो लोग देखना चाह रहे हैं, क्यों आए, रीज़न क्या है, तो वो आपको देखना है कि आप बहुत सारे यहाँ फील्ड हो सकते हैं। सपोज कंप्यूटर है, उसके अंदर आप ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं लोग, लेकिन आप इसको सिरे से स्टार्टिंग से ज़ीरो टू हंड्रेड तक कैसे लेके जाना है, यूट्यूब के बारे में आप बता सकते हैं, या फिर नया कोई प्लेटफॉर्म है ऑनलाइन की अगर मैं बात करूं, ऑनलाइन सारी दुनिया अभी घूम रही है तो ऑफलाइन में जाना चाहते हैं, या फिर आपके स्टेट में सिटी में सबसे बेस्ट चीज़ें क्या है। अगर आपको अपने ही शहर के लोग, सपोज मेरे को अपने शहर के लोगों को यहाँ जोड़ के लाना, अपने इस पर दिखाना चाहता हूँ कि रेगुलर में वो मेरी वीडियोस को देखे या उनको दिखे कि सपोज मैं करनाल में हूँ और करनाल में क्या-क्या हो रहा है यहाँ पर आसपास में, या कोई नई शॉप है, या फिर बहुत फेमस यहाँ पर ये है, अगर तो आपने विजिट नहीं किया तो यहाँ ज़रूर विजिट करें। मेरा शहर टूरिज़्म को लेके बिल्कुल प्रमोट नहीं करता है क्योंकि टूरिज़्म यहाँ नहीं है। यहाँ पर नियर बाई कुरुक्षेत्र पड़ता है तो मैं कुरुक्षेत्र को दिखा सकता हूँ, कुरुक्षेत्र लोग आते हैं, लेकिन फिर भी मेरे जो शहर के वो बार-बार मेरे वीडियोस को क्यों देखेंगे, क्या डिफरेंस मैं दे रहा हूँ। इस बात पे बहुत अच्छे से काम करना ज़रूरी है। हमारा कंटेंट कि लोग क्यों देखें, इस बात को आप अच्छे से सोचें कि आप में ऐसा क्या है, आप ऐसा क्या कर रहे हैं। बहुत सारे लोग जैसे कि मेकअप आर्टिस्ट हैं तो वो मेकअप्स करते हैं, देखने का रीज़न है, उनका ऑडियंस क्लियर है। ऑडियंस, मैं नहीं जाऊंगा किसी मेकअप आर्टिस्ट के पास मुझे ऐसा कुछ देखना है, या मैं नहीं जाऊंगा जो कि कोई वुडन वर्क कर रहा है, लोग कर भी रहे हैं, आप यूट्यूब पे देखिए मिलेंगे, लेकिन मेरा काम नहीं है ना वो, तो मैं उसको शायद सर्च भी ना करूं, और जब तक सर्च नहीं करूंगा तो वीडियो मुझे दिखेगी नहीं। तो आप इस नीश को समझे, ज़रूरत को समझे कि लोगों की क्या रिक्वायरमेंट है। बहुत सारे लोग कुकिंग करते हैं, कुकिंग के लिए बहुत सारे लोग जाते हैं, अगर आप कुकिंग में एक्सपर्ट हैं आप उसे शुरू कर सकते हैं। कुकिंग 99% फीमेल एक ना एक बार अपने <laughs> मतलब शादी होने से पहले, शादी होने के बाद उसको नई नई डिशेस को हमेशा सर्च करती रहती हैं। न्यू न्यू इक्विपमेंट्स को लेके जैसे यंगस्टर्स हैं तो वो सर्च करते रहते हैं। मुझे कुछ ख़रीदना होता है, सपोज़ कि मुझे एक ट्राईपोड लेना है, एक लीड लेना है, या कुछ भी ऐसा, एक कवर भी लेना है, तो मैं यूट्यूब करता हूँ कि, या फिर मार्केट लॉन्च कर सकते हैं। आप दिल्ली जैसे शहरों में है तो आप मार्केट दिखा सकते हैं। गाँव का दोनों एरिया को मैं कवर करना चाह रहा हूँ यहाँ पर। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर आप गाँव में हैं तो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। आप गांव से अगर बाहर निकल के देखेंगे तो भी अपॉर्चुनिटी, और गांव के अंदर तो है ही है। वहाँ का हेल्दी इन्वायरमेंट दिखा सकते हैं, लाइफस्टाइल दिखा सकते हैं, शहरों से बिल्कुल डिफरेंट है। तो लोग माइंड फ्रेश करने के लिए एक ज़रूर देखना चाहते हैं कि नया क्या है। ढूंढना सिर्फ आपको है कि उसको दो चीज़ें यहाँ पर खास ख्याल रखें, कैसे दिखाना है और क्या दिखाना है। लोग दिखा तो रहे हैं, जो पिछली वीडियोस में देख रहा हूँ यूट्यूब पर, लोग दिखा रहे हैं, लोग देख भी रहे हैं, बट दिखाने का फॉर्मेट सबका अपना होता है, वहाँ फ़र्क पड़ता है बस कि आप दिखा कैसे रहे हैं चीज़ों को। तो ये एक वीडियो स्टार्ट करने के लिए चीज़ें थी। पिछली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में है लिंक उसका, आप वहाँ से देख सकते हैं।
वीडियो को स्टार्ट करें, जैसी बन रही है अभी बनाएं, दो चार दस वीडियो गलत बनेगी सही बनेगी, उसके बाद उन चीज़ों को ठीक करना आप अपने आप ही सीख जाएंगे। क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि यहाँ पर आप अकेले हैं, तो अकेले आपको सिर्फ अपनी आँख की पट्टी उतारनी है और काम करना शुरू करना है कि आपको कैसे काम करना है और क्या करना है। किसी भी चीज़ों को पिक कर सकते हैं। जैसे सपोज इंडिया के अंदर में अगर मैं बात करूं, जो बहुत घूमते हैं, टेम्पल्स को लेके प्रॉपर डिटेल इंटर वो नहीं है, मतलब वीडियो नहीं है कि एक टेम्पल है उसको डिटेल में जाना कि वो कब से है, क्यों है, क्या मान्यताएं हैं। आपके विलेजेस में हर जगह बहुत कुछ नया से नया होता रहता है, शहरों में भी ऐसा होता है। मैं कर्ण नगरी करनाल में हूँ, अगर मैं करनाल की डिटेल वीडियो ढूंढूँ शायद पता नहीं कब किसने बनाई होगी, तो मैं शायद वो बना सकता हूँ। यहाँ बहुत बड़ा अटल पार्क है, उसको लेके बना सकता हूँ डिटेल वीडियो कि बहुत अच्छा मेंटेन, जब भी जाओ मेंटेन ही मिलता है हमें वो। तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं लोग देखेंगे, बट बाहर वाले ज़्यादा नहीं देखेंगे। तो ये चीज़ समझना ज़रूरी है कि आपको वीडियो का एक स्लॉट बनाना है धीरे धीरे। अभी एक टॉपिक पे काम कीजिए कि कुछ वीडियो आपके लोकल्स देखें, कुछ वीडियो जो उस पूरे हर आपके राज्य के हैं वो देखें, और कुछ वीडियो ऑल ओवर इंडिया देखें, और कुछ video all over the world wide देखी जाए। तो वो चार सेगमेंट में आगे हम बात करेंगे वीडियो पे कि वीडियो किन किन टॉपिक्स पे बनाएं जिसमें कि वो नॉर्मल भी और कोई भी देखना चाहे तो देख ले। तो इसी तरह बने रहें हमारे साथ, Ummeed Hai हमें और Ummeed Hai मुझे भी कि आप सब मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, और अभी तक अगर आपने फॉलो नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, क्योंकि आपको आने वाले टाइम में बहुत अच्छी अच्छी वीडियो यहाँ पर मिलने वाली है। Thank you for watching this video.